नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए। आज हम आपको जो वीडियो दिखा रहे हैं ये है कोटा से 50 किलोमीटर आगे बूंदी। बूंदी में हम बूंदी से आगे चौथ माता मंदिर के लिए निकले हैं दर्शन के लिए। और ये जो रास्ता है ये बूंदी से चौथ माता मंदिर के लिए जाता है। पाँच सात किलोमीटर पड़ता है मेन बूंदी से चौथ माता मंदिर। और यहाँ की बहुत मान्यता है। बूंदी आज भी पुराने ही रूप से बसा हुआ है। यहाँ की बनावट बहुत खूबसूरत है दोस्तों। अगर आप कभी भी बूंदी आते हैं तो आप चौथ माता मंदिर ज़रूर जाइए, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। ये बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है इस रास्ते का। पहाड़ियाँ, हरियाली, आज भी पुराना रूप लिए ये बूंदी पुरानी धरोहर की याद दिलाता है। कोटा नाम बाद में रखा गया था, पहले बूंदी के नाम से ही जाना जाता था। ये देखिए खूबसूरत नज़ारा, पहाड़ियों के बीच में बसा हुआ बूंदी शहर, बड़े-बड़े तालाब, भरपूर हरियाली, पानी के बीच में महल, खूबसूरत झरने, पुराने किले। ये देखिए पहाड़ी के ऊपर किला। आज भी यहाँ पर पुरानी विरासत का महल, पुराने डिज़ाइन के मकान वैसे ही मिलेंगे। ये खूबसूरत नज़ारा आप देखिए। नवरात्रा के समय ये रास्ते बहुत ही क्राउडेड हो जाते हैं। यहाँ पर पैर रखने की जगह तक नहीं मिलती। पहले ये रास्ते बहुत ज़्यादा कच्चे हुआ करते थे। अभी बारिश का सीज़न है इसलिए ऊबड़ खाबड़ गड्ढे, यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। हमें भी गाड़ी चलाते हुए तकलीफ़ हुई काफ़ी। वीडियो में जो जर्क है वो इसी वजह से है। यहीं चौथ माता मंदिर में हमने शूट भी रखा था। ये विशाल दरवाजे आज भी यहाँ पर वैसे के वैसे ही एक धरोहर के रूप में है और काफ़ी बूंदी के अंदर काफ़ी दरवाजे हैं जिनके अलग-अलग नाम भी दिए हुए हैं। ये देखिए आप, यहाँ पर काफ़ी पर्यटन के रूप में जगह मौजूद है। सैलानी भी काफ़ी आते हैं यहाँ पर। बहुत ही छोटा लेकिन बहुत ही खूबसूरत शहर बूंदी राजस्थान, कोटा से महज 50 किलोमीटर दूर। अच्छे रिसोर्ट, अच्छी होटल्स, ठहरने की बहुत बढ़िया व्यवस्था, खाने पीने के लिए यहाँ पर हर तरह से चटपटी चीज़ें बहुत ही मज़ेदार मिलेगी, जिसमें से पानी पूरी, पानी बताशे, पुचके, ये तीनों एक ही है लेकिन अलग-अलग शहर में अलग-अलग नाम दिए जाते हैं। यहाँ के बहुत ही स्वादिष्ट माने जाते हैं। राजस्थान में ऐसे कोटा और बूंदी की नमकीन भी बहुत फेमस है। आप जब भी आएँ तो यहाँ पर आनंद उठा सकते हैं। कचौरी, समोसे, पानी बताशे। बारिश के समय तो यहाँ पर बहुत पानी भर जाता है और काफ़ी खूबसूरत नज़ारा होता है। दोनों तरफ हरियाली, पहाड़ बिल्कुल हरे। हमारे चैनल को देखते रहिए। कल हम आपको मन
आगे भी हम आपको बताएंगे। धन्यवाद। लगातार हमारे चैनल के साथ बने रहिए।